हेलो डियर स्टूडेंट्स, ये जो है आपके फर्स्ट चैप्टर का यहाँ पे जो है नया टॉपिक है, अगले नए पेज पे यहाँ पे देख सकते हैं प्रिजर्वेशन ऑफ फूड, यानी कि भोजन का संरक्षण, है ना। कैसे भोजन को जो है थोड़ा कुछ दिनों तक रख के खाया जाए, बचाया जाए उसको, इसके बारे में हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे कह रहा है कि यदि जो है आपका फूड आइटम जो है लंबे समय तक नहीं टिक पाता है ना, अगर उसको सही से स्टोर ना किया जाए, ये वो क्या होता है, ख़राब हो जाता है, स्पॉइल्ड हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कह रहा है कि अगर वो स्पॉइल्ड फूड आप लोग खाएंगे तो हमारे सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है, ठीक है ना। तो कैसे यहाँ पे कह रहा है कि preservation of food prevents it from getting spoiled. तो अगर हम भोजन को प्रिजर्व करके रखें तो उसको वो स्पॉइल्ड होने से जो है बचा सकता है। तो यहाँ पे कह रहा है कि कई तरीक़ों से जो है हम लोग जो है फूड को स्पॉइल्ड होने से बचा सकते हैं। पहला आपका मेथड यहाँ पे देख सकते हैं ड्राइंग का है, है ना। तो इसमें क्या किया जाता है, removing the water content of the food, यानी कि किसी तरीके से जो है क्या किया जाए, फूड में जो वाटर कंटेंट है उसको हटा दिया जाए, रिमूव कर दिया जाए, तो हमारा जो है खाना सड़ने से, स्पॉइल्ड होने से बच सकता है। तो यहाँ पे उदाहरण की बात करें हम लोग तो क्या किया जाता है, उसको सुखा दिया जाता है। Drying grapes to get raisins. देखिए यहाँ पे जो है आप लोग जो किशमिश हमारे घरों में होता है वो किससे बना होता है, अंगूर से। जहाँ वही आप अंगूर रखेंगे तो वो तुरंत ख़राब हो जाता है, लेकिन जो है किशमिश की अगर हम लोग बात करें रेजिन्स, तो वो कई दिनों तक रह जाता है। उसको ड्राई कर दिया, उसके वाटर कंटेंट को हटा दिया जाता है, जिस आ, उसके बाद से जो है वो कई दिनों तक उसी तरह प्रिजर्व होके रख सकते हैं उसको। पिकलिंग की बात करें नेक्स्ट हम लोग, तो यहाँ पे देखिए कह रहा है कि mixing fruit and vegetable with salt and oil. Mixing pickling क्या होता है, पिकलिंग से जो भी हमारा प्रिजर्व रहता है फूड, तो ये देखिए मेथड, इसमें क्या किया जाता है, फलों और सब्जियों को जो है नमक और तेल के साथ मिला के रख दिया जाता है, यानी कि अचार बना दिया जाता है उसका। और फॉर एग्जाम्पल में बात करें हम लोग आम का जो है, आम का सीज़न है, अभी लोग ऐसे ही पिकलिंग करेंगे, ठीक है ना, यानी कि मिक्स करके तेल और आम ये सारी चीज़ें, उसके बाद से नींबू हो गया और भी बहुत सारी सब्जियाँ, सब्जियों को तेल और नमक मिला के जो है उसको कई दिनों तक रखा जा सकता है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे रेफ्रिजरेटिंग की। यहाँ पे देखिए इसको क्या किया जाता है, तो हमारे भोजन को फ्रीज कर दिया जाता है ना, यानी कि कुछ it for a short time उसको प्रिजर्व करने के लिए जो है हम लोग उसको फ्रीज कर देते हैं, यानी कि ठंडा कर देते हैं, है ना, यानी कि जो है उसको थोड़ा जो है कम डिग्री टेम्परेचर यानी फ्रिज में उसको हम रख देंगे तो हमारा फूड प्रिजर्व होके रह सकता है। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि जो है हम लोग भोजन को जो है और सब्जियों को फ्रेश रहने के लिए हम लोग उसको कहाँ रख देते हैं, फ्रिज में रख देते हैं। और यही प्रोसेस जो है आपका प्रिजर्वेशन का क्या कहलाता है, फ्रीजिंग कहलाता है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे यहाँ पे डीप फ्रीजिंग की। रेस्ट टॉपिक है वो है rest posture posture and exercise, है ना? यानी कि रेस्ट आराम करना, पोस्चर यानी कि जो है बैठने की स्थिति, है ना? इस हमारी बॉडी की स्थिति, सॉरी पोस्चर मतलब आसन होता है ना, हमारी बॉडी की स्थिति कैसी है और एक्सरसाइज, ठीक है ना? यहाँ पे देखिए कह रहे हैं कि हमारी बॉडी को जो है रेस्ट जो है प्रॉपर फंक्शन करने के लिए, यानी कि प्रॉपर वर्क करने के लिए आपकी बॉडी को हमारे रेस्ट की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे हम लोग बात करें अगर स्कूल चिल्ड्रन की, तो उसे नौ से ग्यारह घंटे तक कम से कम जो है एक दिन में चौबीस घंटे में नौ से ग्यारह, नौ घंटे यानी कि उसको सोना चाहिए, है ना, रेस्ट चाहिए। अगर जो है सोने में कमी होती है तो इससे जो है आपका बॉडी का फंक्शन जो है इम्प्रॉपर वे में काम करेगा, है ना, आपकी बॉडी आर्गन सही से वर्क नहीं करेगी, इससे जो है हम लोग बीमार हो सकते हैं। Therefore staying up late is not a good idea. इस तरीके से जो है ज़्यादा मात्रा में हमें आराम न करना ये हमारे लिए जो है ख़तरनाक साबित हो सकता है, ठीक है ना। उसके बाद से हम लोग पोस्चर की बात करें तो यहाँ पे पोस्चर कह रहा है कि ये बॉडी की स्थिति को रेफर करता है ना। कह रहा है कि ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हमारा जो बैक है upright while standing or sitting, यानी कि कह रहा है कि जो हमारा जो बैक रीढ़ की हड्डी है वो हमेशा चाहे हम लोग खड़े रहें या फिर सीधे बैठे रहें वो सीधा होना चाहिए, है ना। इनकरेक्ट पोस्चर अगर हम जो है इसको सही नहीं रखते हैं तो लंबे समय तक ये जो है हमारे जो है ज्वाइंट में मसल में दर्द हो सकता है। अक्सर लोगों को जो है दर्द की प्रॉब्लम हो जाती है तो ये इसी वजह से होता है ना। हमारा पोस्चर अगर सही नहीं रहेगा तो ये जो प्रॉब्लम है फेस हम लोग कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोग फिगर में भी देख सकते हैं कैसे जो है यहाँ पे करेक्ट बॉडी पोस्चर यहाँ पे हो सकता है। देखिए ये फर्स्ट जो है बच्चा यहाँ पे झुक के लिख रहा है, ठीक है ना, जबकि यहाँ पे जो है यहाँ पे देख रहे हैं सेकंड बच्चा जो है आराम से जो है लिख रहा है, ठीक है। ये जो है आपका ये करेक्ट पोस्चर है ना, ये और ये ये दोनों करेक्ट पोस्चर यहाँ पे जो है इस तरीके से भी यहाँ पे करेक्ट बॉडी पोस्चर यानी कि इस तरीके से भी जो है हम लोग चाहे तो लिख सकते हैं, है ना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। ये जो है ये इस ये तीनों जो तरीके हैं यहाँ पे वो करेक्ट बॉडी पोस्चर के हैं, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे आपका यहाँ पे एक्सरसाइज की, है ना। ये तो हो गया आपका पोस्चर और रेस्ट की। अब हम लोग नेक्स्ट जो आपके बुक में टॉपिक है वो exercise is important to stay healthy, है ना। एक्सरसाइज भी हमारे लिए जो है हमारी हेल्दी रखने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। और regular exercise in playing outdoor games such as hockey, football and cricket help us to stay fit. यहाँ पे कह रहा है कि जो है लगातार अभ्यास और जो है आउटडोर गेम खेलने से, जैसे कि आपका हॉकी हो गया, फुटबॉल हो गया, क्रिकेट हो गया, हम लोग हेल्दी और फिट रह सकते हैं, ठीक है ना। योगा जो है ये बहुत ही पुराना मेथड है एक्सरसाइज का जो है आ, इंडिया में इसको जो है चलन में लाया जाता है। ये भी इससे भी जो है हम लोग अपने बॉडी को फिट रख सकते हैं। यहाँ पे देख इस तरीके से यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सारे बच्चे जो है यहाँ पे योगा जो है, योगा ये सारी चीज़ें की जा रही हैं, ठीक है ना। आप लोग जो है अपने स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं ये सारी चीज़ें। उसके बाद से यहाँ पे जो है फैक्ट दिया गया कि जो ट्वेंटी फर्स्ट जून है is celebrated as the international yoga day, यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट जून को जो है आपका इंटरनेशनल योगा डे सेलिब्रेट किया जाता है। और इस तरीके से जो है आपके बुक का ये फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट होता है। अगर आपको कहीं भी किसी भी टॉपिक में कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है, तो जो है आप कमेंट सेक्शन में जाके आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। उसके अलावा जो है आप इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और जो बच्चे, जो क्लास फोर्थ के बच्चे, जिन क्लास जिन बच्चों ने ये वीडियो नहीं देखा है उन पे शेयर भी कर दीजिए। Okay, bye, see you in the next chapter.